अपने आजब गजब बयानों से सुर्ख्यों में रहने वाले गोपाल पूर विधान सभा से जेडियू विधायक गोपाल मंडली एक बार फिर से बड़ा वयान दिया है मुखे मंतरी नितीश कुमार के बीजब पी में शामिल होने के बयान पर गोपाल मंडल ने कहा कि नितीश कुमार मर जाएंगे मिट जाएंगे लेकिन अब भाजबा के साथ नहीं जाएंगे अगर नितीश कुमार भाजपा के साथ चले गए तो उनका राजनीतिक पतन हो जाएगा वही विधाय गोपाल मंडल ने जीतन राम मांजी को लेकर विवाधत बयान दे दिया है जीतन राम मांजी थोड़ा बुड़े हो गई है सठिया गया है दिमाग उनका मुसहर है कि नहीं है कोई जानता है मांजी तो मल्ला को कहते हैं नितीश कुमार ने उनको मुख्यमंत्री बना दिया यही गल्ती किये जीतर्नों मांजी थोड़ा भी हो गया शठ्थिया गया दिमागुन किया बोल तुछ उसका कोई गिंदि है जीतर्न मांजी कौन है मुश्र है कि नहीं है क्या यह नहीं है पोई माने तो म गिंती है यहां से वहां वहां से वहां यह करते रहता है पाला ताला बदलने वाले नहीं है बीजेपी नितीश कुमार जी नहीं जाने वाले हैं जाएंगे तिनका बजूद घट जाएगा बता दें बिहार की राजनीती में इन दिनों उथल पुथल का दौर चल रहा है बीजिपी नितीश कुमार पर लगातार हमलावर हो रही है ये कयास लगाए जा रहे थे कि नितीश कुमार इंडिया गटबंदन का साथ छोड़ कर फिर से एंडिये में वापसी करेंगी हलाके इन सब बातों से मुख्यमंतिर नितीश कुमार ने खुद परदा उठा दिया है और ये साफ कर दिया है कि उन्हें किसी से कोई मतलब नहीं है मेरा मकसद सिर्फ विपक्षी नेताओं को एक जुट करना और बीजेपी को सत्ता से बेदखल करना है पज़ाब के सिर्फ टीवी के लिए भागलपूर से अंजुनी कुमार कश्यप के रिपूर्ट अगर चले गए तो राजनिती से हट के मतलब चले गए इनका राजनिती पतन हो जाए जीतर नमाजी थोड़ा बुढ़ा भी हो गए शठ्या गया दिमागी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए